साल के अंदर मोदी जी ने देश को बहुत आगे पहुंचाने का काम किया है। ये दस साल के अंदर कोई स्वप्न भी नहीं कर सकता था, ऐसे असंभव जैसे काम मोदी जी ने समाप्त किए हैं। मित्रों, मैं हमेशा कहता हूं, कोई एक पार्टी की सरकार पच्चीस पचास साल रहती है तब जाकर दो तीन युग परिवर्तनकारी फैसले कर पाती है, कई बार तो यह भी नहीं होते। परंतु मोदी जी ने दस साल में पचास से ज्यादा युग परिवर्तनकारी फैसले लिए हैं और भारत का सम्मान पूरी दुनिया में बढ़ा है। लोकसभा का चुनाव हमारे सामने है, बड़े बड़े दो खेमे बने हैं। एक और मोदी जी के नेतृत्व में देशभक्तों की टोली जैसी भारतीय जनता पार्टी और एक एक और सात परिवारवादी पार्टियों का घमंडिया गठबंधन इंडी अलायंस, ये दोनों के बीच में राजस्थान की जनता ने निर्णय करना है। मैं मोदी जी ने दस साल के अंदर क्या परिवर्तन किया, देश को कहां से कहां पहुंचाया बताऊंगा, परंतु सबसे पहले मैं एक बात बताना चाहता हूं कि मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी का एकमात्र उद्देश्य है सर्वप्रथम भारत, भारत दुनिया में सबसे पहला हो, इसके अलावा कोई उद्देश्य नहीं। और सामने जो गठबंधन है, सात पार्टियों का जो गठबंधन बना है इंडी अलायंस, ये क्या है, इनका लक्ष्य क्या है? एक और मोदी जी का लक्ष्य है दुनिया में भारत सर्वप्रथम हो, भारत माता विश्व गुरु के स्थान पर विराजित होकर दैदीप्यमान तरीके से दुनिया का मार्गदर्शन। और इनका लक्ष्य क्या है? सोनिया जी का लक्ष्य है राहुल बाबा को प्रधानमंत्री बनाना, लालू जी का लक्ष्य है अपने बेटे को मुख्यमंत्री बनाना, उद्धव जी का लक्ष्य है अपने बेटे को मुख्यमंत्री बनाना, स्टालिन साहब भी अपने बेटों को मुख्यमंत्री बनाने चाहते हैं, मुलायम सिंह मुख्यमंत्री बनाकर गए, संभाल नहीं पाए, फिर से अखिलेश जी मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, ममता जी अपने भतीजे को मुख्यमंत्री। मैं एक बात आज राजस्थान की जनता को पूछने आया हूं, जो लोग अपने बेटे बेटी भतीजों के लिए राजनीति करते हैं वो देश का भला कर सकते हैं क्या? जरा जोर से बोले, कर सकते हैं क्या? देश को, गरीब को आगे बढ़ा सकते हैं क्या? देश को सुरक्षित कर सकते हैं क्या? देश के किसान का भला कर सकते हैं क्या? देश के अर्थतंत्र को सुधार सकते हैं क्या? ये केवल और केवल केवल और केवल अपने परिवार का भला करने के लिए राजनीति में है और भारतीय जनता पार्टी केवल और केवल भारत का भला करने के लिए।
और ये जो परिवर्तन है, ये दोनों के बीच में विरोधाभास है, इसके बीच में देश की जनता ने, Rajasthan की जनता ने निर्णय करना है। मित्रों, मैं बात करना चाहता हूं देश की सुरक्षा की। मोदी जी ने अपने दृढ़ नेतृत्व से देश को सुरक्षित करने का फैसला किया और इसको जमीन पर उतारा। हम सब ने मनमोहन सिंह का काल देखा था। दस साल तक पाकिस्तान से हर रोज आलिया मालिया जमालिया घुस जाते थे, बम धमाके करते थे, कोई जवाब देने वाला नहीं। आपने चौदह में मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाया और प्रधानमंत्री बनने के बाद उन्होंने फिर से एक बार हिमाकत कर दी, पुंछ में हमला किया और पुलवामा में भी हमला किया। दस ही दिन में सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक कर कर पाकिस्तान के घर में घुसकर दिन में तारे दिखाने का काम। आज पूरी दुनिया में पहले दो ही देश थे जो अंदर घुसकर जवाब देते थे, अमेरिका और इजराइल। ये दो देशों की सूची में मेरे और आपके महान देश भारत का नाम जोड़ने का काम। जो अपने जीवन का सर्वश्रेष्ठ काल मां भारती की रक्षा के लिए सीमाओं पर देते थे, वो फौजियों के लिए चालीस चालीस साल से वन रैंक वन पेंशन का वादा किया गया था, पूरा नहीं करते। इंदिरा गांधी से लेकर राहुल गांधी तक चार पीढ़ी शासन में आई, मगर वादा पूरा नहीं करते थे। मोदी जी ने चार साल के अंदर ही वादा पूरा कर दिया और लाखों करोड़ों रुपया मेरे सेना के रिटायर्ड जवान और सर्विस के जवानों के बैंक अकाउंट में पहुंच गया। धारा तीन सौ सत्तर, मैंने कई कांग्रेसी नेताओं को सुना है, चंद्रशेखर जी को भी मैंने मेरे मुंह से सुना है कि अमित भाई क्या बात करते हो, तीन सौ सत्तर हट ही नहीं सकती, आपका चुनावी नारा है। मैंने चंद्रशेखर जी को उस वक्त भी कहा था, मैंने बोला कोई तो आएगा और वो भाजपा से ही होगा जो धारा तीन सौ सत्तर को समाप्त कर देगा। सत्तर सत्तर साल से देश का एक प्रदेश ऐसा था जहां देश का संविधान नहीं था, अलग संविधान था, अलग झंडा था। एक जमाने में वहां के मुख्यमंत्री को प्रधानमंत्री कहते थे, वहां के राज्यपाल को सदर रियासत राष्ट्रपति कहते थे। श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने उन्नीस सौ पचास में अपनी जान गंवाई तिरपन में, इसीलिए एक देश में दो निशान, दो विधान, दो प्रधान नहीं होंगे, नहीं होंगे। मगर हम भी मजबूर थे, हमें जनता का आशीर्वाद पूरा नहीं मिला था। जिस दिन देश की जनता ने दूसरी बार पूर्ण बहुमत मोदी जी को दिया, पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को मोदी जी ने धारा तीन सौ सत्तर को समाप्त कर दिया।
और आज जम्मू कश्मीर के सचिवालय पर तिरंगा शान के साथ लहरा रहा है, कोई सवाल नहीं करता। जिस लाल चौक पर झंडा फहराने के लिए मोदी जी को और मुरली मनोहर जोशी जी को नब्बे के दशक में सेना की सुरक्षा के साथ जाता था, आज आपके छोटे से बच्चे और पोती को भी भेज दीजिए, आराम से तिरंगा लहरा पाएगा। वहां पर जन्माष्टमी भी मनती है, दुर्गा की पूजा भी होती है और कोई कोई रोक नहीं सकता। तो तीस साल के बाद जम्मू कश्मीर के अंदर सिनेमा हॉल चालू हुए, तीस साल के बाद जम्मू कश्मीर के अंदर मुहर्रम के जुलूस निकले, तीस साल के बाद दो करोड़ से ज्यादा पर्यटक जम्मू कश्मीर गए, किसी का कंकर चलाने का हिम्मत नहीं है। तेरह संगठनों को प्रतिबंधित कर दिया और सारे टेररिज्म के इकोसिस्टम को समाप्त करने के काम नरेंद्र मोदी जी ने किया। मैं तो आज आपको कहने आया हूं कि मोदी जी ने तीन सौ सत्तर हटाई है, मोदी जी को तीन सौ सत्तर देकर देश की जनता आशीर्वाद दे। इस देश में देश के लोकतंत्र को चार नासुरों ने ग्रसित किया था: परिवारवाद, तुष्टीकरण, भ्रष्टाचार और जातिवाद। ये चार नासुरों से कलर्ड देश के जनमत और फैसले आते थे। मोदी जी ने दस साल के अंदर परिवारवाद को समाप्त किया, जातिवाद को समाप्त किया, भ्रष्टाचार को समाप्त किया और जातिवाद को भी समाप्त करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने। और ये चारों नासुरों को हटाकर पॉलिटिक्स ऑफ परफॉर्मेंस को एस्टैब्लिश किया। जो देश के लिए काम करेगा वो ही देश में राज करेगा, इस सूत्र को उन्होंने प्रस्तावित करने का काम किया। जातिवाद, तुष्टिकरण, परिवारवाद और भ्रष्टाचार के पैसों से चुनाव लड़ने वाले आज मजबूर हो गए हैं, अकेले मोदी जी को हरा नहीं सकते। ऐसे मंच पर मन मेल न होने के बावजूद लाइन में बैठकर इंडी अलायंस का नाम देकर फोटो अपॉर्चुनिटी कर रहे हैं।